Hello students, how are you all? I hope you are well. आज हम लेटर सीखेंगे, यानी कि अल्फ़ाबेट्स। तो ये देखिए, ये क्या है? ए बी सी डी। तो ये कैसे अल्फ़ाबेट्स है? हाँ, बिग वन कैसे, यानी कि कैपिटल अल्फ़ाबेट। और ये है, ये क्या है? ए बी सी डी। ये भी ए बी सी डी है, लेकिन ये स्मॉल अल्फ़ाबेट्स है। कैसे? बिग एंड स्मॉल। तो आज हम सीखेंगे बिग और स्मॉल। बिग तो आपको आते ही है, लेकिन हमें क्या सीखना है? स्मॉल अल्फ़ाबेट्स। तो देखिए, ए, ये भी ए है और ये भी ए है। तो ए फॉर एप्पल, बी ये भी बी है और ये भी बी है, तो बी फॉर बॉल। ये क्या है? सी, ये भी सी है और ये भी सी है, तो सी फॉर कप। ये क्या है? डी, ये बिग वन और ये स्मॉल वन, तो डी फॉर डक। तो अब आपको पता चल गया होगा। तो चलिए हम लिखना स्टार्ट करते हैं, लेकिन आपको ये आपकी नोटबुक में लिखना है, ओके? आपको ये जो फोर लाइन की बुक होती है उसमें आपको ये स्मॉल अल्फ़ाबेट लिखने हैं। लेकिन आपको क्या करना पता है, आपको प्रॉपर फोर लाइन में भी लिखना सीखना होगा। हम क्या करते हैं, ऐसे ही लिख देते हैं, तो आपको ऐसे नहीं, आपको प्रॉपर फोर लाइन में लिखना है। फोर लाइन मीन्स यहाँ देखिए, ये है red, blue, blue and red. तो हमें ये फोर लाइन में प्रॉपर कैसे लिखा जाता है वो भी मैं आपको बताऊंगी। जैसे कि यहाँ देखिए, ये क्या है? ए, लेकिन कैसा है? कैपिटल ए है। तो आपको कैपिटल ए कहाँ से स्टार्ट करना है? रेड लाइन से। यहाँ से हम लाइन्स खींचेंगे ब्लू लाइन तक, आपको यहाँ वापस रेड लाइन में नहीं लाना है। फिर यहाँ से वापस लाइन खींचेंगे ब्लू लाइन तक और स्लीपिंग लाइन बनाएंगे। तो ये क्या हो गया हमारा कैपिटल ए। लेकिन हमें क्या सीखना है? स्मॉल ए। स्मॉल ए बहुत इजी है, आपको वो रेड लाइन से स्टार्ट नहीं करना है। आपको ये दो ब्लू लाइन दिख रही है, उसमें ही आपको स्मॉल ए स्टार्ट करना है। तो हम क्या करेंगे, पहले हाफ सर्कल बनाएंगे। हाफ सर्कल, हाफ कर्व बोलते हैं ना हम, वो बनाएंगे। तो हम वो सिर्फ ये दो ब्लू लाइन के बीच में ही बनाएंगे। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऐसी स्टैंडिंग लाइन बना के उसे थोड़ा सा टर्न कर देंगे। ये हो गया हमारा स्मॉल ए। क्या हो गया? स्मॉल ए। मैं पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करूंगी, अगर बच्चों को इस तरह के ऐसे नहीं आता है तो पहले उनको ऐसे बताइए, दो डॉट्स करके दीजिए उन्हें और उनको सिखाइए कि ये दो डॉट्स को ही आपको ज्वाइन करना है। जैसे कि पहले ये देखिए हाफ सर्कल ऐसे बनाना है, इस डॉट तक जाना है, फिर ये स्टैंडिंग लाइन बना के उसको टर्न करना है। तो ये क्या हुआ? स्मॉल ए। क्या हुआ? स्मॉल ए। फिर से एक बार बताती हूँ आपको, इस तरीके से हाफ़ सर्कल बनाना है, फिर लाइन बनानी है और ऐसे टर्न करना है। तो ये हुआ हमारा स्मॉल ए। आपको ऐसा नहीं करना है यहाँ से लेके ऐसा बिग बना के फिर ऐसा करना है। ये क्या होगा? ये रॉन्ग होगा। आपको ऐसा नहीं करना है, आपको ऐसा ही स्मॉल ए लिखना है। फिर यहाँ देखिए, ये क्या है? बड़ा वाला बी है और ये छोटा वाला यानी कि स्मॉल बी। तो हम पहले बिग बी बनाएँगे तो वो कैसे बनाएँगे? पहले हम स्टैंडिंग लाइन बनाएँगे, फिर half circle and again half circle. तो ये क्या हुआ? बी, लेकिन बिग वाला, बड़ा वाला बी। और अब हम बनाएँगे स्मॉल बी। तो पहले क्या करेंगे, ये रेड लाइन से हम स्टैंडिंग लाइन लेंगे ब्लू लाइन तक, फिर हम बनाएँगे हाफ़ सर्कल। तो ये हो गया हमारा स्मॉल बी। और मैं पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करूँगी आपको डॉट यहाँ रेड लाइन पे करना है और ब्लू लाइन पे। तो वो बनाएँगे पहले स्टैंडिंग लाइन और फिर बनाएँगे हाफ़ सर्कल। तो ये क्या हो गया? स्मॉल बी। फिर यहाँ देखिए आपको स्टैंडिंग लाइन बनानी है एंड हाफ़ सर्कल। तो ये क्या हुआ? स्मॉल बी। ओके, तो ये कौन सा बी है? बिग, और ये स्मॉल। फिर ये क्या है? सी, सी फॉर कप। तो ये कैसा सी है? बिग वन, और ये स्मॉल वन। तो चलिए पहले हम बिग सी सीखते हैं कि फोर लाइन में उसको कैसे लिखते हो। तो वो हमें यहाँ रेड लाइन से स्टार्ट करना है। तो हम रेड लाइन से लेके ऐसे बड़ा सा हाफ़ सर्कल बनाएँगे और ब्लू लाइन तक जाएँगे। तो ये क्या हुआ? सी। सी तो इजी है ना। फिर यहाँ देखिए स्मॉल सी तो बहुत इजी है। आपने जैसे ए बनाया ना हाफ़ सर्कल में वैसे ही है, लेकिन इसमें क्या है, हमें लाइन, स्टैंडिंग लाइन या कोई भी लाइन नहीं करनी है। ऐसे देखो हो गया ना स्मॉल सी। आपको दोनों ब्लू लाइन के बीच में ही लिखना है स्मॉल सी। अगर आपको नहीं आता है तो फिर से हम यहाँ डॉट करेंगे और इन डॉट्स को ज्वाइन करेंगे। तो हो गया ना स्मॉल सी। फिर से एक बार आपको यहाँ बताती हूँ, ऐसे करके हाफ़ सर्कल यानी कि सी, स्मॉल सी। और बिग सी कहाँ से स्टार्ट होता है? Red line to blue line. और स्मॉल सी ब्लू लाइन में ही होता है, वो रेड लाइन से स्टार्ट नहीं होता है। तो ये क्या हुआ? सी। फिर लास्ट कौन सा है? डी, डी फॉर डक। ये बिग यानी कि बड़ा वाला और ये छोटा वाला यानी कि स्मॉल डी। तो चलिए डी कैसे बनता बनाते हैं? पहले यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, स्टैंडिंग लाइन बनाएँगे और फिर हम ऐसे बड़ा सा हाफ़ सर्कल बनाएँगे। तो ये क्या हुआ हमारा बिग डी। फिर यहाँ देखिए, यहाँ देखिए जैसे हमने बी लिखा है ना वैसे ही लिखना है, लेकिन हमें ये बी में क्या है, इस तरफ हाफ़ सर्कल करना है और डी में इस तरफ हाफ़ सर्कल करना है।
ओके तो चलिए हम बनाते हैं डी। तो पहले हम स्टैंडिंग लाइन बनाएँगे और फिर इस तरफ़ हम बनाएँगे हाफ़ सर्कल। स्टैंडिंग लाइन कहाँ से स्टार्ट करेंगे? रेड टू ब्लू और फिर हाफ़ सर्कल कहाँ करेंगे? दोनों ब्लू लाइन में। ओके तो फिर से हम बनाते हैं। तो हम इस बार डॉट करते हैं। ओके तो हम बनाएँगे पहले standing line and then half circle. Okay फिर से एक बार बताती हूँ आपको क्या करना है। आपको करना है standing line red to blue and blue to blue line में ये हो गया डी। और मैंने फिर से जैसे बनाया ऐसे आप बड़ा सा मत बनाइए, ये रॉन्ग होगा। आपको प्रॉपर लाइन में ही लिखना है, चाहे वो कैपिटल हो चाहे वो स्मॉल हो। ओके, तब आपको समझ में आ गया हो ना। और आपको ऐसा नहीं है कि आज ही ये चारों के चारों करने हैं, आपको फिफ्टीन डेज यानी कि पंद्रह दिन दिए जाते हैं आपको स्मॉल सीखने में, ए बी सी और डी। आपको पंद्रह दिन में ए बी सी डी ये चार अल्फ़ाबेट आपको पंद्रह दिन में सीखने हैं। तो आप एक दिन में एक ही लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पीछे बनाया है, आपको आपकी नोट में लिखना है तो आपको कैसे लिखना है। फ़र्स्ट टाइम जब आप पहला पेज लिखेंगे उसमें आप इस तरीके से लिखेंगे, capital and small, capital and small. आपको फ़र्स्ट पेज जो आप लिखेंगे इस तरीके से पूरा आपको फ़र्स्ट पेज में आपको कैपिटल ए और स्मॉल ए लिखना है। फिर जब आप सेकंड पेज लिखेंगे उसमें आपको स्मॉल ए ही लेना है। आपको दो दिन आपको स्मॉल ए की प्रैक्टिस करनी है। उसके बाद जब आपको ये कम्प्लीटली टू लाइन में लिखना आ जाए इस तरीके से और आपको आइडेंटिफाई करना आ जाए, उसके बाद ही आप सेकेंड अल्फ़ाबेट लेंगे यानी कि बी, उसके बाद सी, उसके बाद डी। तो आपको पंद्रह दिन में आपको ए से लेके डी तक स्मॉल अल्फ़ाबेट रिवाइज करने हैं और आपकी नोटबुक में लिखने हैं। Okay, thank you.